Hello everyone, this is Amanpreet Singh and you are watching teknoistix. Guys, आज का वीडियो स्टार्ट करने से पहले तो मैं आपको थैंक यू बोलना चाहता हूँ, क्योंकि आप लोगों के प्यार और सपोर्ट के साथ इस चैनल पे 100 सब्सक्राइबर्स पूरे हो चुके हैं। उम्मीद है आगे भी आप मेरे को ऐसे ही सपोर्ट करते रहेंगे और मैं आपके लिए ऐसे ही नए नए वीडियोस लेके आता रहूँगा। गाइस, पिछले वीडियो में हम लोगों ने डिस्कस किया था कि एक LED के साथ कौन सा रेजिस्टेंस लगता है ताकि वो अलग-अलग वोल्टेजेस के ऊपर प्रॉपर अपनी इंटेंसिटी के साथ ग्लो कर सके। उम्मीद है वो वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर आप लोगों ने वो वीडियो नहीं देखा है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक है, आप वहां से देख सकते हैं या फिर आप इस आई बटन पे भी क्लिक कर सकते हैं। गाइस, आज का जो हमारा वीडियो है ये breadboard के ऊपर बेस्ड होने वाला है कि हम breadboard को कैसे यूज़ करते हैं, उसमें क्या फीचर्स होते हैं और किस तरीके से अलग-अलग components को हम उसके ऊपर कनेक्ट कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। गाइस, breadboard जो है वो इलेक्ट्रॉनिक सर्किट डिज़ाइन का एक बहुत ही कॉमन और बहुत ही इम्पोर्टेंट पार्ट है। इसके ऊपर हम कोई भी सर्किट टेस्ट करके देख सकते हैं कि वो प्रॉपर वर्क कर रहा है या नहीं। बिकॉज कभी भी हम पीसीबी के ऊपर सर्किट बनाने से पहले इस breadboard के ऊपर उसको बना के देखते हैं ताकि हम श्योर हो सकें कि वो सर्किट हमारा प्रॉपर वर्क करेगा या फिर उसमें कुछ और चेंजेस करने की ज़रूरत पड़ेगी। तो breadboard के ऊपर बनाए गए सर्किट्स परमानेंट नहीं होते हैं, इसको हम रीयूज़ कर सकते हैं, कभी भी कोई भी सर्किट बना के उसको हम हटा सकते हैं। तो आज हम यही देखेंगे कि इस breadboard को कैसे हमने यूज़ करना है। तो बेसिकली breadboard है जो कुछ सेक्शंस में डिवाइड किया होता है। एक इसका जो ये सेक्शन है, ये आप सेक्शन जो देख रहे हैं, इसमें जितने भी डॉट्स हैं वो वर्टिकली आपस में कनेक्टेड हैं, ये सारे आपस में कनेक्टेड हैं, बट हॉरिजॉन्टली ये सारे अलग-अलग हैं। यानी कि अगर मैं इस डॉट को इस डॉट के साथ चेक करूं तो ये दो डिफरेंट डॉट हैं, अलग-अलग हैं, लेकिन अगर इस डॉट को मैं इसके नीचे वाले डॉट के साथ चेक करूं तो ये आपस में कनेक्टेड मिलेंगे हमें। इसी तरीके से ये जो सेक्शन है इसमें भी वर्टिकली ये सारे डॉट्स आपस में कनेक्टेड हैं। बेसिकली ये होल्स हैं जिनमें हम components की लेग्स को इंसर्ट कर सकते हैं, और हॉरिजॉन्टली ये सारे अलग-अलग हैं। यानी कि अगर हम यहाँ पे कोई कंपोनेंट कनेक्ट करना चाहते हैं तो उसको हम इस तरीके से कनेक्ट करेंगे। इसके आप देख सकते हैं एक लेग मैंने यहाँ पे कनेक्ट करी है और दूसरी लेग इसकी यहाँ पे कनेक्ट करी है। तो इन दोनों को अगर मेरे को पावर देनी है तो मैं पावर की एक पिन इस पॉइंट पे लगा सकता हूँ, एक पिन इस पॉइंट पे लगा सकता हूँ। तो यहाँ से ये पावर यहाँ तक पहुँच जाएगी और यहाँ से यहाँ तक पहुँच जाएगी, क्योंकि ये वर्टिकली आपस में कनेक्टेड है। तो ये दो सेक्शंस ऐसा हो गए हैं। और इसके अलावा ये जो सेक्शंस हैं ऊपर और नीचे, इनको पावर लाइंस बोला जाता है या फिर पावर के लिए सेक्शन हम यूज़ करते हैं। ये सेक्शन भी चार पार्ट्स में डिवाइडेड है। इस सेक्शन में इस पॉइंट से लेकर इस पॉइंट तक अगर आप काउंट करें ये फाइव सेक्शंस होंगे, वन टू थ्री फोर फाइव, ये आपस में कनेक्टेड आपको मिलेंगे। सिर्फ एक लाइन, ये ऊपर वाली लाइन है, तो इस पॉइंट से लेके ये इस पॉइंट तक ये लाइन पूरी आपस में कनेक्टेड है। और इसकी जो ये नीचे वाली लाइन है, इस पॉइंट से लेके इस पॉइंट तक ये आपस में कनेक्टेड है। यानी कि अगर हमने पूरे सर्किट को मल्टीपल जगह पे पावर देनी है, अलग अलग components हम लगा रहे हैं, तो अगर हम five volt, nine volt, twelve volt जो भी हमने पावर सप्लाई देनी है यहाँ पे कनेक्ट कर दें, मतलब पॉजिटिव यहाँ पे कनेक्ट कर दें और ग्राउंड यहाँ पे कनेक्ट कर दें, तो इस पॉइंट से लेकर इस पॉइंट तक ये सारे पॉइंट जो आपके ट्वेंटी फाइव पॉइंट्स हैं ये फाइव वोल्ट के बन जाएंगे, आप नाइन वोल्ट जो भी आप देंगे, और ये जो नीचे वाला पॉइंट है ये ग्राउंड के बन जाएगा। ऐसे ही इस साइड का सेक्शन है, ये ये फाइव पार्ट्स हैं जो इधर के ट्वेंटी फाइव पॉइंट्स ये आपस में कनेक्टेड मिलेंगे आपको, और ये नीचे वाले इधर आपस में कनेक्टेड मिलेंगे। तो टोटल अगर आप देखेंगे तो हंड्रेड होल्स हैं जिनको फोर पार्ट्स में डिवाइड किया गया है। ऐसा ही सेम आपको नीचे यहाँ पे मिलेगा, ये सेक्शन आपस में कनेक्टेड होगा, ये आपस में कनेक्टेड होगा, और ये इधर से कनेक्टेड है आपस में, और ये सेक्शन यहाँ से आपके पास आपस में कनेक्टेड है। बट ये आपस में कनेक्टेड है कैसे है, तो इसको समझने के लिए अगर हम देखें, ये जो बैक साइड है breadboard की, इसके नीचे मेटल की स्ट्रिप्स लगी होती हैं, मेटल के कनेक्टर्स हैं जो आपस में कनेक्ट करते हैं। तो आपके लिए मैंने एक breadboard को पीछे से ओपन करके रखा है। अगर आप देखें, जैसे मैंने बताया था आपको कि ये सेक्शंस हैं जो ये वर्टिकली आपस में कनेक्टेड हैं, तो इसमें आप देख सकते हैं ये पूरी मेटल की स्ट्रिप है जो पूरे सेक्शन को आपस में कनेक्ट कर रही है। ऐसी जो नीचे वाले सेक्शंस हैं ये आपस में कनेक्टेड हैं सारे, इसमें वर्टिकल स्ट्रिप्स आप देख सकते हैं। इसके अलावा जो ये ऊपर का सेक्शन है, मैंने बोला था कि इस पॉइंट से लेके इस पॉइंट तक ये आपस में कनेक्टेड रहेगा, तो आप यहाँ से देख सकते हैं ये पूरी एक कॉमन मेटल की स्ट्रिप है जो इन पॉइंट्स को नीचे से आपस में कनेक्ट कर रही है। यहाँ पे दूसरी स्ट्रिप है जो कि दूसरे सेक्शन को कनेक्ट कर रही है। इसी तरीके से इस साइड पे दो स्ट्रिप्स हैं जो कनेक्ट करेंगी, यहाँ पे दो स्ट्रिप्स हैं, यहाँ पे दो स्ट्रिप्स हैं। ये ब्रेड ये breadboard का इंटरनल स्ट्रक्चर है कि अंदर से वो कैसा है, कैसे उनके कनेक्शंस हो रखे हैं।
अब अगर आप देखें तो breadboard के एक साइड पे आपको ऐसे कुछ डॉट्स मिलते हैं जो कि स्ट्रक्चर में बनाए गए हैं। इनका काम होता है कि अगर आप breadboard को एक्सटेंड कर एक्सटेंड करना चाहते हैं, आपको एक लार्ज वर्क एरिया चाहिए, तो दो ब्रेड बोर्ड्स को आप आपस में जोड़ सकते हैं इनकी हेल्प से। और वो कैसे जुड़ेगा, अगर आप देखें इस breadboard में भी ऐसे ही सेक्शंस हैं। एक साइड पे आपको ऐसे डॉट्स मिलेंगे और दूसरी साइड पे ऐसे होल्स हैं। अगर मैं इन डॉट्स को इन होल्स के साथ कनेक्ट करना चाहूँ तो मेरे को जस्ट इसके ऊपर रखना है और प्रेस करना है, तो इससे होगा मेरा एक कॉमन लार्ज वर्क एरिया बन गया है। इसको हम मैं पूरा यूज़ कर सकता हूँ। अगर आप कोई बड़ा प्रोजेक्ट बना रहे हैं जिसमें आपको बहुत ज़्यादा components लगाने हैं तो आप इस तरीके से मल्टीपल ब्रेड बोर्ड्स आपस में कनेक्ट कर सकते हैं। हर breadboard में आपको ये सेक्शन मिल जाएगा। तो नेक्स्ट हमने ये कंपोनेंट देख लिया कि यहाँ पे हम कैसे लगाएंगे, पावर का हमने देख लिया। अब यहाँ पे एक बीच में गैप दिया हुआ है, इसको दो सेक्शंस में डिवाइड करने का क्या मतलब है? बेसिकली ये जो स्ट्रक्चर होता है ये आईसी के लिए होता है, क्योंकि कोई भी जब हम आईसी यूज़ करेंगे, अगर हम आईसी को यहाँ पे लगा देते हैं तो क्या होगा, ये जो लेग है ये इसके साथ आपस में कनेक्ट हो गई, तो ये दोनों तो पहले ही आपस में कनेक्ट होगी, तो हमारा आईसी प्रॉपर वर्क कर ही नहीं पाएगा। तो आईसी लगाने के लिए ये जगह हमें दी गई है। इस तरीके से हम आईसी लगा सकते हैं। इससे क्या होगा कि ये सारी जो लेग्स हैं इस साइड वाली, इनके कनेक्शन हमें यहाँ पे मिल गए। इस पॉइंट से लेके इस पॉइंट तक ये जितने भी डॉट्स हैं वर्टिकली आपस में कनेक्टेड, इनसे हम इन आईसी के पिंस को उठा सकते हैं। और इस साइड इन पिंस के लिए ये सारे डॉट्स हमारे पास अवेलेबल हैं। हमें कहीं भी कनेक्शन एक्सटेंड करना है, इन पॉइंट्स को यूज़ करके हम कनेक्ट कर सकते हैं। हमने आईसी देख लिया, LED देख ली, सेम ऐसे ही रेजिस्टेंस का भी होगा। अगर रेजिस्टेंस आपने लगानी है तो यहाँ से आप इस तरीके से लगा सकते हैं, या फिर अगर आप चाहें तो डायगनली भी लगा सकते हैं एक सेक्शन को दूसरे सेक्शन से अगर आपको कनेक्ट करना है किसी पॉइंट को तो आप डायगनली भी लगा सकते हैं। बट आपको एक चीज़ का ध्यान रखना होगा, रेजिस्टेंस हो, LED हो, कोई भी कंपोनेंट हो, उसको आप वर्टिकली कभी भी एक सिंगल लाइन में नहीं लगा सकते। अगर आपने वर्टिकली लगा दिया तो उससे ये दोनों पॉइंट्स ऑलरेडी आपस में कनेक्टेड हैं, तो ये कंपोनेंट आपका शॉर्ट हो जाएगा, काम नहीं करेगा। तो ये ध्यान रखना है, हमेशा कोई भी कंपोनेंट है जो हॉरिजॉन्टली ही लगेगा, वर्टिकल कनेक्शंस आपस में कनेक्टेड रहते हैं। और यहाँ पे अगर आप देखें तो ये सारे हॉरिजॉन्टल वाले कनेक्टेड हैं, तो अगर आपको पावर देनी है तो इन दोनों अलग अलग डॉट्स में देनी होगी ताकि ये पूरा सेक्शन हम यूज़ कर सकें। तो चलिए इसी breadboard के ऊपर एक हम छोटा सा सर्किट बना के देखते हैं। हमारे पास एक LED है, हम LED को यहाँ पे कनेक्ट कर देते हैं। ये इसका पॉजिटिव टर्मिनल है और ये इसका नेगेटिव टर्मिनल है। यहाँ पे मैंने कनेक्ट कर दिया इस LED को।
एक मेरे पास रेजिस्टेंस है, इस रेजिस्टेंस को अब मेरे को LED के साथ कनेक्ट करना है। तो जो इसका ये पॉजिटिव टर्मिनल था, मैं रेजिस्टेंस का एक लेग उस टर्मिनल के नेक्स्ट वाले होल में कनेक्ट कर दूंगा और दूसरा यहाँ पे कनेक्ट कर देते हैं। अब इससे क्या होगा कि ये जो दोनों पॉइंट्स हैं ये आपस में इंटरनली कनेक्टेड हैं, तो ये कनेक्शन इसके साथ अपने आप बन जाएगा। तो नेक्स्ट अब मेरे को पावर देनी है, तो पावर देने के लिए मैं ये नाइन वोल्ट की बैटरी यूज़ करूँगा। तो उसके लिए मैं बैटरी का एक टर्मिनल यहाँ पे इस नीचे वाले होल में कनेक्ट कर रहा हूँ और जो दूसरा टर्मिनल है वो मैं ऊपर वाले होल में कनेक्ट कर रहा हूँ। तो इससे दो मेरे पास पावर लाइंस बन गई हैं। तो अब इस पावर को मेरे को यहाँ तक पहुँचाना है। जैसा हमने देखा कि ये पावर लाइन इस पॉइंट तक कनेक्टेड है, तो मैं एक वायर इस पॉइंट से कनेक्ट करूँगा और दूसरी रेजिस्टेंस के बिल्कुल साथ वाले पॉइंट के ऊपर कनेक्ट कर दूँगा। ऐसी ग्राउंड के लिए एक वायर मैं बीच में कहीं भी कनेक्ट कर सकता हूँ क्योंकि पूरी लाइन आपस में कनेक्टेड है। तो दूसरी मैं यहाँ पे LED के साथ कनेक्ट कर देता हूँ। आप देख सकते हैं कनेक्ट करते ही हमारी LED ऑन हो गई है, यानी कि हमने जो भी पढ़ा, जैसे भी कनेक्शंस अपने सीखे, वो प्रॉपर वर्क करते हैं। तो मेरे पास इस बैटरी से पावर आ रही है जो इस पावर लाइन को जा रही है, और इस पावर लाइन से हमने रेजिस्टेंस और LED को कनेक्ट किया जो कि प्रॉपरली वर्क कर रही है।
उम्मीद है गाइज ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आए तो लाइक और शेयर करना मत भूलें। और अगर आप इस चैनल पर नए हैं, पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। मैं हर मंडे ऐसे ही नए नए वीडियोस लेके आता रहूँगा। और अगर आपको लगता है कि इन वीडियोस से आपके किसी फ्रेंड या किसी रिलेटिव की हेल्प हो सकती है तो उसके साथ शेयर ज़रूर करें। मैं आपसे मिलूंगा नेक्स्ट मंडे एक नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए कीप सपोर्टिंग। Thank you.